नमस्कार, आप देख रहे हैं कार्यक्रम पक्ष विपक्ष और मैं हूं आपके साथ रविंद्र सिंह। उत्तर प्रदेश में भाजपा बनाम सपा के बीच एक दूसरे को आईना दिखाने का काम मीडिया से लेकर सदन तक जारी है। तू डाल डाल मैं पात पात की तर्ज पर योगी आदित्यनाथ और अखिलेश यादव दोनों के शब्द बाण जारी है। दरअसल जब पूर्व सी एम अखिलेश यादव ने वर्तमान सी एम योगी आदित्यनाथ के कार्यकाल में कानून व्यवस्था पर सवाल खड़े किए तो योगी आदित्यनाथ ने अखिलेश यादव पर तीखा पलटवार किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि हम वापस जीतकर इसलिए आए हैं क्योंकि हमारी सरकार गुंडों का समर्थन नहीं करती। यहां आपको बताना चाहेंगे कि यूपी विधानसभा सत्र के दूसरे दिन मंगलवार को सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने योगी सरकार को कानून व्यवस्था के मुद्दे पर घेरा और तीखा तंज कसते हुए कहा कि मुख्यमंत्री जी बताएं कि अपराध ना हो इसके लिए वो क्या कर रहे हैं। इस पर नेता सदन मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जवाब देते हुए कहा कि अपराध किसी प्रकार का हो वह माफी योग्य नहीं है, खासकर महिला संबंधी अपराध। सी एम ने कहा कि इसको लेकर सरकार पूरी तरह संवेदनशील है, अपराधियों के खिलाफ कठोरतापूर्वक कार्रवाई की जा रही है। उन्होंने कहा कि ये भाजपा की सरकार है, यहाँ अपराधियों के बारे में ये नहीं कहा जाता है कि लड़के हैं, गलतियां हो जाती हैं। उन्होंने कहा कि अगर अपराधी है तो जीरो टॉलरेंस की नीति के साथ कार्रवाई होती है। नेता प्रतिपक्ष ने भी स्वीकार किया है कि कार्रवाई होती है। सपा हर उस अपराधी का समर्थन करती है, ये कहा गया है कि जो उत्तर प्रदेश में अराजकता को के पर्याय रहे, गुंडागर्दी जिनका पेशा था। मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि बीते पांच वर्षों में कानून व्यवस्था के बेहतर माहौल ने ही इस सरकार को फिर से इतना व्यापक जनसमर्थन दिया है। प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, उन्होंने ये भी कहा। यहां विधायकों की संख्या इस बात का प्रमाण है। जनता और आधी आबादी ने जिस भाव के साथ हमें समर्थन दिया है, मैं उसका अभिनंदन करता हूं। हम पूरी प्रतिबद्धता से कह रहे हैं कि अपराध और अपराधियों के खिलाफ बिना किसी भेदभाव के कठोर कार्रवाई जारी रहेगी। कोई सरेआम अपराध करे, सरकार इसे स्वीकार नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि वर्ष दो हज़ार सत्रह में हमने महिला अपराधों को रोकने के लिए एंटी रोमियो स्क्वाड का गठन किया था। एंटी रोमियो के गठन के साथ ही दो हज़ार अठारह फास्ट ट्रैक कोर्ट की स्थापना की गई। बीते पांच वर्षों में लूट, हत्या, महिला संबंधी अपराध, डकैती सहित विभिन्न प्रकार के अपराधों में भारी गिरावट आई। आंकड़े इसके गवाह हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रतिपक्ष के मित्रों ने यदि राज्यपाल का भाषण ठीक तरह से सुना होता तो काफी चीजें उनके नजर से भी साफ हो जाती हैं। बाकी जो कुछ बचेंगे उसे हम अपने जवाब में बता देंगे। पूर्व में चुनाव के समय और बाद में कई आपराधिक घटनाएं घटित होती थीं। इस बार भी चुनाव संपन्न होने के बाद कुछ लोगों ने हरकत की थी, लेकिन उन हरकतों को हमने कुछ ही घंटों में कंट्रोल भी कर लिया। बहुत सारे लोगों ने गर्मी दिखाने का प्रयास किया, उनकी गर्मी भी शांत हो गई। योगी बोले, दो हज़ार बारह से सत्रह के बीच सात सौ से ज्यादा बड़े दंगे हुए थे। मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि आज उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था देश के अंदर नजीर बनी हुई है। बीते पांच वर्षों में कोई दंगा नहीं हुआ।
जबकि दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह के बीच सात सौ से ज्यादा बड़े दंगे हुए थे। महीनों तक मुजफ्फरनगर, लखनऊ, बरेली, कोई ऐसा जिला नहीं था जहां दंगा ना हुआ हो। दो हज़ार सत्रह दो हज़ार बाईस तक प्रदेश में एक भी दंगा नहीं हुआ, कहीं कोई कर्फ्यू नहीं लगा। नई सरकार के गठन के बाद रामनवमी पर सात राज्यों में दंगे हुए, यूपी में कोई दंगा नहीं हुआ। हनुमान जयंती पर कोई दंगा नहीं हुआ। मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि हमें शिकायत मिलती थी कि कोई बुजुर्ग है, कोई नवजात शिशु है, कोई बीमार व्यक्ति है, उसकी सहूलियत के लिए धर्मस्थलों पर से अनावश्यक माइक उतरने चाहिए, शोरगुल बंद होना चाहिए। हमने लोगों से अपील की और अब तक एक लाख से अधिक माइक या तो उतर चुके हैं या उनकी आवाज कम हो गई है। उत्तर प्रदेश में ये सब पहले भी हो सकता था, लेकिन पिछली सरकारों में इच्छा शक्ति की कमी थी। हर चीज को वोट बैंक के नजरिए से देखने की जो प्रवृत्ति है उसे नहीं करने दिया। शायद इतिहास में पहली बार उत्तर प्रदेश में अलविदा की नमाज सड़कों पर नहीं हुई। ईद के अवसर पर सड़कों पर कोई अराजकता नहीं हुई। शांतिपूर्ण तरीके से पर्व और त्यौहार मनाए गए। दो हज़ार करोड़ से अधिक की संपत्ति अपराधियों और माफियाओं से जब्त की गई। ये पहली बार हो रहा है। सबको सुरक्षा देना हमारा दायित्व है, सुविधा देना सरकार का काम है। पर्व और त्यौहार शांतिपूर्ण ढंग से मनवाने में हम सहयोग करेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि मैं अभिनंदन करूंगा धर्मगुरुओं का, जिन्होंने शांति और सौहार्द के इस अभियान को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दिया और उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था आज एक नजीर बन गई। सवाल वही लोग उठा रहे हैं जिन्हें जनता ने किसी लायक नहीं छोड़ा। मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि महिला सुरक्षा का मुद्दा हो, पच्चीस करोड़ लोगों की सुरक्षा का मामला हो या कानून व्यवस्था का मसला हो, ये सब सरकार की प्राथमिकताएं। सरकार जीरो टॉलरेंस के साथ इन सब विषयों पर काम करेगी। बहुत से लोग कानून व्यवस्था पर उंगली नहीं उठा पा रहे हैं, ऐसे में वे लोग कुछ ना कुछ तो षड्यंत्र करेंगे ही, क्योंकि पब्लिक ने उन्हें किसी और लायक छोड़ा नहीं है। सिद्धार्थनगर में विगत दिनों एक घटना हुई, इसमें पुलिस पार्टी के जाने के बाद वहां जितेंद्र यादव नाम के व्यक्ति ने गोली चलाई थी। मुस्लिम निर्दोष महिला को गोली मारी, अवैध असलहे से गोली चलाई गई, अपराधी पकड़ा गया। यानी अपराधियों के खिलाफ लगातार कार्रवाई हो रही है, जिससे बहुत सारी चीजें कंट्रोल में आई हैं। लेकिन अगर पिछली सरकारों की ये मंशा होती तो निश्चित तौर पर सब चीजें साफ हो जाती हैं। आदित्यनाथ ने जवाब दिया। हमारे साथ दो खास मेहमान इस चर्चा में शामिल हैं, उनसे हम आपको रूबरू कराना चाहेंगे। उसके बाद हम पक्ष विपक्ष दोनों की बातें सुनेंगे। एस एन सिंह प्रवक्ता बीजेपी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और साथ ही कपिश श्रीवास्तव प्रवक्ता समाजवादी पार्टी। आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं इस चर्चा में शामिल होने के लिए। और सबसे पहले कपिश जी आपके पास आना चाहेंगे।
क्यों लग रहा है आपको कि प्रदेश की कानून व्यवस्था सही नहीं है? कोई दंगा नहीं हुआ, एंटी स्क्वाड रोमियो भी तैयार किया गया, उसको लेकर महिलाओं के प्रति भी काफी अपराध रुके हैं। फिर आपको कहां पर लग रहा है कि योगी आदित्यनाथ या बीजेपी की सरकार में कानून व्यवस्था ठीक नहीं चल रही है?
देखिए, जो कानून व्यवस्था है उसको मानक के रूप में अगर लिया जाए तो आप स्वयं देख लें, ये कॉन्टिन्यूटी में ये सरकार चल रही है।
जी,
लेकिन आपको याद होना चाहिए कि महोबा के अंदर एक त्रिपाठी जी की जो व्यापारी थे, छह लाख रुपए रैंसम मांगा गया था, घूस मांगा गया था और उसके बाद जो है उनकी हत्या जो है एस एस पी मानीलाल पाटीदार के द्वारा कर दी। आज भी वो फरार है, उन्हें पाताल में चले गए कि आकाश निगल गया, कुछ पता नहीं। तो क्या ऐसी सरकार जो अपने एस एस पी को, अपने हत्यारे एस एस पी को जेल पीछे बंद ना कर सके, ऐसे लाचार जो सरकार है उससे आप उम्मीद करते हैं कि उसका लॉ एंड ऑर्डर बड़ा अच्छा होगा? अब मैं दूसरा उदाहरण देता हूँ। ये वो ऐतिहासिक इनका शासनकाल है जिसमें इनकी पुलिस पच्चीस लाख रुपए शिखर यादव, जिसका पहले अपहरण किया गया, बाद में उसकी हत्या हो गई, हत्या होने के बाद पुलिस ने पच्चीस लाख रुपए और जिंदा दिखाते हुए अपहरण के लिए कहा दिलाया और आज तक वो पहली घटना होगी जिसमें पुलिस के द्वारा पच्चीस लाख रुपए रैंसम दिलाया गया और वो मामला आज तक नहीं हो पाया। अब मैं तीसरी बात कहता हूँ, जो बिकरू कांड हुआ, बिकरू कांड में जिस तरीके से पुलिस ने मुखबरी की और जिस तरीके से अपराधियों का साथ दिया और अपने ही पुलिस वालों की हत्या कराई, उन पर बताइए किस पर बुलडोजर चला? हमें ये बताइए वो पांच सालों का रिकॉर्ड क्यों नहीं निकला जिसका विजय दुबे से संबंध था, जिन मंत्रियों के विजय दुबे से संबंध थे, जिन बड़े लोगों के विजय दुबे से संबंध थे, क्या ये पब्लिक डोमेन में ये बातें आई? क्या ये लॉ एंड ऑर्डर को दर्शाता है? अब आप दूसरी तरफ देखिए, अभी हालिया में गोरखपुर के अंदर ट्रिपल मर्डर हुआ। अभी आपने देखा कि प्रयागराज के अंदर दो, एक हफ्ते के बाद और एक हफ्ते के बाद एक ही एक एक घर में पांच पांच लोगों की हत्याएं हुई और अब तक <laughs> पुलिस जो है किसी भी अपराधी को घर पकड़ तक नहीं कर पाई। अब मैं दूसरी बात कहता हूं, आपने खुद देखा कि इस ठाए ठाए पुलिस ने, अब मैं आंकड़ों की इनकी बात करता हूं, इस ठाए ठाए पुलिस की बात करता हूं जिसने जो है पूरे एक विश्व के मानक पर ऐतिहासिक राज्य के रूप में खड़ा किया है, जो अपने ही लोगों का शोषण कैसे करता है। अब आप देखिए, बाईस पिछले वर्ष तक ही बाईस जो है पर एनकाउंटर्स की, फर्जी एनकाउंटर्स की जांच वो कर रही, ह्यूमन राइट कमीशन कर रही है, जिसमें सत्रह मामले उत्तर प्रदेश के थे और सत्रह के सत्रह मामले में अट्ठाईस करोड़ रुपए की शस्त्र उत्तर प्रदेश सरकार के ऊपर मिली।
यानी कि वो फेक एनकाउंटर किसने किया? उत्तर प्रदेश की पुलिस ने किया। किसके कार्यकाल में किया? महंत योगी आदित्यनाथ जी की सवाल किया। यानी कि ये पुलिस का अपराधीकरण कौन कर रहा है? तो योगी आदित्यनाथ की पुलिस कर रही है। योगी आदित्यनाथ जी की शासन में पुलिस का हो रहा है।
ठीक
अब आप दूसरी तरफ से देखिए, चार सौ सड़सठ पुलिस हिरासत में मृत्यु हुई है, यानी कि चार सौ सड़सठ जो पुलिस अभिरक्षा में मृत्यु की गई उसका ये अभी तक स्पष्ट कारण नहीं बता सके, यानी कि पुलिस के द्वारा ये हत्या के लिए प्रेरित किया गया इस सरकार के द्वारा, और पुलिस अभिरक्षा में मृत्यु हुई है, कोई जवाब नहीं।
जी हम्म
आपको याद होगा कि सेंगर के ऊपर जब मुकदमा लग रहा था तो उस बिटिया जो पीड़ित पक्षकार जो पीड़ित बचिया थी उसके पिता की हत्या जो है उस कर दी गई, कहाँ है वो उसका? और ये वो सरकार है जो सेंगर का साथ देती है, ये वो सरकार है जो सेंगर का साथ देती है और तब तक उनको अपना माननीय विधायक बना करके रखती है जब तक कि सेंगर जो है वो दोष सिद्ध नहीं हो जाते और पूरी बिटिया के परिवार को मरवा नहीं देती।
ठीक
तो ये वो सरकार है जो अपराधीकरण पुलिस का कर रही है।
ठीक
ये वो सरकार है जो जिसके आंकड़े ये बताते हैं, एन सी आर बी के आंकड़े देख लें तो दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस के ये आंकड़े इन्होंने प्रस्तुत नहीं किए, दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस के आंकड़े इन्होंने प्रस्तुत नहीं किए, तीन साल के वो आंकड़े प्रस्तुत किए जिसमें कोरोना काल के अंदर पूरा देश चल रहा था, तो अपराध क्या वहां तो सिलसिला मौतें तो वैसे ही हो रही थी।
जी ठीक है। एस एन सिंह एस एन सिंह कपिल जी कह, कपिल जी कहना चाह रहे हैं कि आंकड़ों की जो बाजीगरी है, आंकड़ों की जो बाजीगरी है भारतीय जनता पार्टी वो करती है, और जिन आंकड़ों को उसे दिखाना चाहिए वो दिखाती नहीं, अपने हिसाब से आंकड़े दिखा देती है।
हकीकत यह है कि महिला अपराधों में भारत में नंबर वन उत्तर प्रदेश है।
रविंदर जी, कपिल जी बड़ी अच्छी अच्छी बात कहे, लेकिन जब चोर साहू का रूप धारण करता है वो क्षणिक धारण करता है, कुछ देर के बाद जाके सब एक एक चीजें स्पष्ट हो जाती हैं, क्योंकि टार्च और सूर्य में कुछ तो अंतर होगा।
हम्म हाँ।
जब सूर्य का प्रकाश निकलता है तो दिखने लगता है कि ये तो हम भी भ्रमित होते हैं, आप भी भ्रमित होते हैं, कई लोग भ्रमित होते हैं, महिलाएं कई बार चांद लाइट को चांद समझ के और कहती हैं हमने चांद देख लिया।
हम्म
मैं छोटी छोटी चीजें इनके समय की याद दिलाना चाहूंगा, हालांकि तुलना नहीं करना चाहिए, क्योंकि कपिल श्रीवास्तव साहब ने कहा प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या आवश्यकता, सब कुछ दिख रहा है कि पूरे प्रदेश में दो हज़ार सत्रह से बाईस तक किसी भी जिले में कर्फ्यू नहीं लगा, जबकि इनके समय हमेशा कहीं ना कहीं कर्फ्यू लगा रहता था, जिन कारणों से भी लगा रहता था।
जी हम्म
मेरठ में जय श्री राम का नारा लगाने वाले लड़के जेल में बंद कर दिए जाते हैं। मऊ में सरकार के नाक के नीचे मुलायम सिंह साहब तीन सौ असलहों के साथ पांच दिन तक खुली छूट दे देते हैं कि हिंदुओं की हत्या किया जाए, तमाम लोगों की हत्या किया जाए। मुजफ्फरनगर का दंगा होता है, पचास से साठ लोग मारे जाते हैं। आजम खान साहब कहते हैं कि एक विशेष धर्म को छोड़ दिया जाए, अगर नहीं छोड़ा जाता है डी एम एस पी का स्थानांतरण हो जाता है। राम वृक्ष यादव कांडे कांड सब लोग जानते ही हैं, पच्चीस लोग मारे गए, उसमें पुलिस भी मारे गए। मैं कितना गिनाऊं, मऊ मुजफ्फरनगर के दंगे, बुलंदशहर बदायूं के दुष्कर्म, बारह बारह लोगों ने एक नाबालिग लड़की और पूरे परिवार के साथ दुष्कर्म किया और वहां पे कहा गया कि लड़के हैं, गलती हो जाती है। हम इनसे तुलना नहीं करना चाहेंगे। इनके समय में अपराधियों की जाति होती थी और जो आतंकवादी थे वो भी धर्म के नाम पे छोड़ दिए जाते थे कि इनका वोट कट जाएगा।
जी
जो रामपुर में सी आर पी एफ कैंप पे हमला करते हैं, अयोध्या में करते हैं, कानपुर में करते हैं, वाराणसी में करते हैं, उनको छोड़ दिया जाता है। इस तरह का निश्चित तौर पे कार्य भारतीय जनता पार्टी नहीं करेगी। इनके समय में एक नारा था, जो जमीन सरकारी है वो जमीन हमारी है। वहां समाजवादी पार्टी के लोगों का चिन्ह लगा दिया जाता था और उस जमीन को कब्जा कर लिया जाता था।
ठीक
आप देखे होंगे तमाम ऐसे बच्चे जो स्कूल जाते थे, बच्चियां स्कूल जाती थी, उनके माता पिता को ये चिंता रहती थी कि लौट के आएगी कि नहीं आएगी, क्योंकि इनके समय में अपहरण हो जाता था और उसके बदले में फिरौती लिए जाते थे। बड़ी बड़ी गाड़ियों में बड़े बड़े नाल लेके चलते थे लोग और पुलिस पर अमर उजाला ने अपने समय में छापा कि समाजवादी पार्टी की सरकार में पुलिस पे एक हजार बार पुलिस पे हमला हुआ। जिस जगह के रहने वाले हैं, गोरखपुर के बगल में देवरिया जिला में मदनपुर थाने को सरेआम इनके गुंडे लूट लिए, इन्होंने कोई एक बार भी कुछ नहीं किया।
ठीक
इनके समय में पत्रकार जगेंद्र की हत्या हो जाती है जलाकर और वो बयान देता है। भारतीय जनता पार्टी तो कहती है कि देखिए अपराध आज से नहीं है, ये हमेशा से है और अपराध ये पढ़े भी होंगे, ये किसी समय में ऐसा नहीं है कि पूर्ण रूपेण समाप्त हो जाएगा, लेकिन एक जिम्मेदारी और जवाबदेही तय होती है।
ठीक
जिसकी सरकार है वो कि, किस तरह से कार्य कर रही है। इनके समय में अपराधी थाने में बैठ जाता था और थाना चला, जो कहता था वही होता था, मुकदमे लिखे नहीं जाते थे। लोग कहते थे अरे भाई इनका तो समाजवादी पार्टी के साथ साथ है, इनका लखनऊ और दिल्ली से साथ है।
ठीक है ठीक है, हमने दोनों की दोनों की बातें सुनी।
दूसरी चीज अभी सुनते जाइए, इनके समय में शशि हत्याकांड आनंद सेन यादव कराते हैं, रेप मामले में मनोज यादव हैं, दर्जनों मामले में विजय मिश्रा है, कैलाश चौरसिया है, महबूब अली है, राममूर्ति वर्मा है, अमनमणि त्रिपाठी है, आजम खान है और गायत्री प्रजापति साहब जो ये कह रहे थे लास्ट तक पीछा नहीं छोड़ते हैं।
ठीक है, भारतीय जनता पार्टी जी जी ठीक ठीक है,
तीन सौ से तीन हजार करोड़ रुपए बनाने में किसका हाथ था?
ये ठीक है ठीक है, आरोप आरोप प्रत्यारोप समझ गए समझ गए, ठीक है।
गायत्री प्रजापति को ये लोग बनाते हैं। मुख्तार अंसारी का साथ कौन देता है? ये देते हैं। दो हजार पंद्रह में सुन लीजिए, हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डिप्टी चंद्रचूड़ ने लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अनिल यादव पर टिप्पणी करते हुए कह रहा है कि लड़के ओवर एज होते जा रहे हैं और अखिलेश सरकार भ्रष्टाचार में पूरी तरह से लिप्त है।
एहसन सिंह जी, एहसन सिंह जी जी ठीक
कौन कह रहा है?
ठीक है, आरोप प्रत्यारोप आप दोनों ने लगा दिए, अब सवाल जवाब भी आप लोगों को देने होंगे।
एक जज कह रहे हैं। अरे भाई हम तो हम दोनों लोग जनता के बीच में गए थे, जनता ने किसको
क्यों? ठीक है ठीक है। यासीन मलिक को सजा का ऐलान कर दिया है। कश्मीरी अलगाववादी नेता हैं यासीन मलिक, जिनको उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। आपको बता दें बड़ी खबर इस वक्त की, यासीन मलिक को उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। पटियाला हाउस कोर्ट ने यह सजा सुनाई है। यासीन मलिक टेरर फंडिंग मामले में दोषी है। स्पेशल एन आई ए कोर्ट ने उन्नीस मई को यासीन को दोषी करार दिया था। तो इस वक्त बड़ी खबर, इंतजार था इस खबर पर, देश की निगाहें टिकी हुई थी कि यासीन मलिक को आखिर क्या सजा सुनाई जाती। तो अब फिलहाल बड़ी खबर इस वक्त सामने है। स्पेशल एन आई ए कोर्ट ने उन्नीस मई को यासीन को दोषी करार दिया था, जिस पर यह सजा सुनाई गई है। उम्र कैद की सजा यासीन मलिक को हुई है इस वक्त।
तो आपको बता दें, पटियाला हाउस कोर्ट ने यह सजा सुनाई है। यासीन मलिक को टेरर फंडिंग के मामले में दोषी करार दिया गया है। स्पेशल एन आई ए कोर्ट ने उन्नीस मई को यासीन मलिक को दोषी करार दिया था। तो बड़ी खबर इस बीच, यासीन मलिक टेरर फंडिंग मामले में दोषी पाए गए हैं, जिसके बाद विवेक सिंह चंदेल हमारे सहयोगी इस खबर पर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। विवेक, जानना चाहेंगे अपडेट?
दरअसल जो अभी ए डी जे प्रवीण सिंह हैं, उनकी कोर्ट ने अभी ये सजा का ऐलान किया है, जिसमें उनको जो यासीन मलिक है उसको एक सौ इक्कीस ए के तहत उसको रिगोरियस इम्प्रिजनमेंट कहा है जुर्माने के साथ। इसके अलावा एक सौ बीस में भी वो सश्रम कारावास की बात की, लाइफ इम्प्रिजनमेंट विद फाइन, और एक सौ बीस जो ये यू ए पी ए का अठारह सेक्शन है उसके तहत दस साल की सजा और दस हजार का फाइन किया है। इसके अलावा यू ए पी ए की जो अड़तीस उनतालीस धारा है उसमें भी पांच हजार के जुर्माने के साथ सश्रम कारावास। इसके अलावा उसको यू ए पी ए की यू ए पी ए की एक धारा में दस लाख रुपए तक का दस लाख रुपए का भी जुर्माना लगाया गया है और ऑर्डर में ये थोड़ा सा कंफर्म नहीं हो पाया है। हालांकि वो देखा जाए तो उसको अब ये कहा जाएगा कि उसको उम्र कैद की सजा निचली अदालत से तय कर दी गई है। इसके अलावा उसको दस लाख से ज्यादा का फाइन देना पड़ेगा, क्योंकि उसके ऊपर जो धाराएं लगी थी उनमें अलग अलग धाराओं में अलग अलग सजा का सजा जो है वो सुनाई गई है।
जी
फिलहाल हमें जो स्पष्ट चीज है उसकी जानकारी के लिए हमें कोर्ट के ऑर्डर का इंतजार करना पड़ेगा। जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए। तो यासीन मलिक को उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। एन आई ए कोर्ट ने उन्नीस मई को यासीन को दोषी करार दिया था और अब उसकी सजा तय हो गई। तो हमारे सहयोगी विवेक सिंह चंदेल सारी जानकारी दे रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया विवेक। फिलहाल हम चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। पक्ष विपक्ष इस वक्त आप देख रहे हैं और पक्ष विपक्ष में चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले हम सुन लेते हैं कि सदन में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने क्या जवाब दिया था जब उनसे कानून व्यवस्था को लेकर सवाल पूछे गए।
ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। यहाँ अपराधियों के बारे में ये नहीं कहा जाता कि लड़के हैं गलती कर देते हैं। अगर अपराधी है तो कोई भी है, वो जीरो टॉलरेंस की नीति के तहत ही कार्रवाई होती है। और नेता प्रतिपक्ष इस बात को अच्छी तरह जानते भी हैं, समझते भी हैं, उन्होंने स्वीकार भी किया है कि कार्रवाई हुई भी है। विगत पांच वर्ष के अंदर प्रदेश के अंदर कानून व्यवस्था और सुरक्षा के बेहतर माहौल ने ही इस सरकार को फिर से व्यापक जन समर्थन दिया है।
चलिए वापस चलते हैं अपने दोनों खास मेहमानों की तरफ, जिनसे हम जानने की कोशिश करें, क्योंकि पक्ष विपक्ष का मामला है और दोनों एक दूसरे पर आरोप तो लगा रहे हैं, लेकिन हम जाएंगे कपिश जी के पास। इतने सारे आरोप आपके ऊपर लग गए, दंगों की बात उन्होंने गिना दी है, कितने दंगे आपकी सरकार में हुए थे और किस तरह से, आपको बता दें प्रतापगढ़ में सी ओ जियाउल हक की हत्या की गई थी, वो मामला भी सामने आया था, उस पर सवाल खड़े हुए थे। मथुरा का जवाहर बाग कांड भी सामने आया था। इतनी सारी चीजें आती हैं, आप कैसे कह सकते हैं कि आपकी सरकार में जो है वो कानून व्यवस्था दुरुस्त थी?
हम तो एक बात ये कह रहे हैं कि हमारी जो भी पूर्ववर्ती सरकार चली थी उसने राम राज्य की स्थापना की कवायद नहीं करी थी, न वायदा किया था देश की जनता के साथ।
हम्म
हमने ये कहा था कि हम अपराध पे लगाम लगाने की पूरी तरीके से कोशिश करें और हम उसमें कामयाब भी थे, इनसे बेहतर थे।
जिस जिस बयान को कपिश जी, जिस बयान को योगी आदित्यनाथ जी सदन में दोहरा रहे थे, वो आपकी सरकार के ही एक वरिष्ठ नेता का बयान था।
लेकिन ये तो जी जी मैं उस पर आ रहा हूं।
जी
मैं एक बात ये कह रहा हूं कि एक बात से आप आड़ लेने की कोशिश कर रहे हैं, वो भी बात सच्ची है। मैं इसलिए कह रहा हूं,
नहीं, वो नजरिया स्पष्ट कर रहे हैं कि जो पिछली सरकार का नजरिया था वो क्या था, अपराधियों के साथ खड़े रहा करते थे, इस वजह से वो बयान दिया जा रहा।
नहीं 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 नहीं, ये एजेंडा सेट किया जा रहा है।
हम्म
मैं इसलिए कह रहा हूं कि एन सी आर बी के आंकड़े तो दूसरा गेम खेलते हुए इनको दिखाते हैं कि जिस सरकार में एक सौ दस से ज्यादा मौतें नशीली शराबों से हो जाए।
नहीं, एन सी आर बी के आंकड़ों ने भी ये स्वीकार किया है। एन, कप, कपिश जी, एन सी आर बी के आंकड़ों ने भी ये स्वीकार किया है कि अपराधों में कमी आई है। महिला अपराध की जरूर बात कही है कि महिला अपराध उनचास हजार तीन सौ पिचासी का आंकड़ा दिया है।
नहीं, एक मिनट, नहीं नहीं नहीं, मेरी बात पूरी। आप हमें सिर्फ ये बता दीजिए दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस का आंकड़ा कहाँ है, दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस का आंकड़ा कहाँ है?
हम्म दो हजार सोलह का बता देते हैं, उनचास हजार दो सौ बासठ का था।
नहीं, सोलह नहीं, सोलह नहीं, नहीं जो हम पूछ रहे हैं, अगर आप उनकी तरफ से वकालत कर रहे हैं तो मुझे सिर्फ आप इतना बताइए जो मैं पूछ रहा हूँ।
हाँ हम्म
दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस के आंकड़े जारी करेंगे।
तो ये इस इन आंकड़ों में कितना अंतर है?
मैं बता तो रहा हूं आपको, क्या हमारे सरकार के समय में तीन वर्ष कोरोना काल के अंदर चले गए थे क्या?
हाँ, तो मैं आपको दे तो रहा हूं आंकड़ा। महिलाओं के प्रति जो अपराध है वो उनचास हजार तीन सौ पिचासी का है।
मैं तो एक बात सीधे पूछ रहा हूं कि जब आदमी तीन वर्ष तक अपने जान के लाले पड़े हुए थे और सैतालीस लाख लोग जो है काल के गाल में सवाए, उस काल के बाद आप मिला करके तीन साल हमारा कार्यकाल हटा लीजिए, इनके दो हज़ार दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार अठारह का एन सी आर बी का आंकड़ा उठा के देख लीजिए, एक सौ नवासी दंगे इनके साथ हुए।
हम्म
और मैं दूसरी चीज कह रहा हूं, जब दंगेबाजों को सत्ता में बैठा दीजिएगा तो दंगा वहां कहां होगा?
हम्म
जहां ये विपक्ष में है वहां दंगा कर रहे हैं, चाहे दिल्ली के अंदर देख लीजिए, चाहे राजस्थान के अंदर देख लीजिए, चाहे महाराष्ट्र के अंदर देख लीजिए, ये दंगेबाजों की पार्टी है।
हम्म
मुजफ्फरनगर दंगे में कौन सा मिलता, कौन मुख्य अभियुक्त है?
मतलब जनता ने जिसे चुनकर भेजा है, जनता का जिसको मैंडेट मिला है, उसको आप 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 दंगा, दंगावादी लोगों की पार्टी कह रहे हैं।
भारतीय जनता पार्टी के पांच लोग।
क्यों नहीं कहेंगे साहब, हमको मैंडेट नहीं मिला है क्या?
तो आप जनता पर सवाल खड़े कर रहे हैं ना,
आप की बात कर रहे हैं, जनता ने पहले से इन पर कम अपनी विश्वसनीयता जताई, ये संतावन सीट कम हुए और हम जो है वो डबल सीट, हम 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 अस्सी सीटों में अपनी अभिवृद्धि की है, तेरह परसेंट हमारे मतों में अभिवृद्धि हुई है।
तो बिना जनता के ये सत्ता में कैसे आ जाएंगे? तो आप इसी बात आप आप किस बात पे दबदबा कह रहे हैं, आप किस बात पर फोर्स दे रहे हैं?
और वो तो छोड़ दीजिए, आपके सामने मैंने वो आंकड़े पेश किए हैं,
यही तो कह रहे हैं कि हमारी इतनी सीटों में वृद्धि हुई, इतने प्रतिशत वोट की वृद्धि हुई, किस बिहाफ पे कह रहे हैं? जनता के ही बिहाफ पे कह रहे हैं ना, तो उसी जनता ने इनको भी वोट दिया है।
इसीलिए तो मैं कह रहा हूं कि जनता में हमारी स्वीकार्यता बढ़ी है और भारतीय जनता पार्टी और उसके सरकार की स्वीकार्यता घटी है, और इस वजह से मैं आपको कह रहा हूं। और एक सौ सीटें लगभग ऐसी रही है जिसमें मात्र दो सौ सीट दो सौ वोट से लेकर के पांच हजार वोटों का अंतर रहा।
चलिए एस एन सिंह जी, जल्दी जल्दी से जवाब चाहेंगे आपसे
तो मैं तो आपको दूसरी बात एक बात कहना चाहता हूं कि पहली चीज,
कि दंगा करवाने वाली जो पार्टी है वो जब सत्ता में आ जाएगी तो कैसे दंगे होने का सवाल ही नहीं उठता।
साहब जिस विषय के विद्यार्थी हैं निश्चित तौर पे उसी विषय पे बार बार खींच के ले जाएंगे।
जी
फिर भी याद दिलाना चाहूंगा, बीस करोड़ रुपए महंगाई भत्ता बांटने इनकी सरकार जाती है और पंद्रह करोड़ बांटने में खर्च हो जाता है। रविंदर जी आपको याद होगा, तीन सौ पैंतीस करोड़ रुपए सैफई में उड़ा दिया जाता है, छियानवे हजार करोड़ का हिसाब नहीं दिया जाता है।
हम्म
पूरे प्रदेश में चौदह हजार ऐसे प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक पाए जाते हैं जो सैलरी तो ले रहे होते हैं, शिक्षक होते ही नहीं है। चार लाख ऐसे लोग पेंशन धारक मिलते हैं जो पेंशन लेते हैं, जो
जितना आप ये गिना रहे मुझको आप बताइए, जब आपकी पांच साल पहले सरकार आ गई,
जो जो पेंशन
ठीक है
आपने किन पर एफ I R किया, किनके ऊपर क्या कार्रवाई?
धारक थे ही नहीं। अरे इनसे क्यों तुलना करा रहे हैं रविंदर जी?
नहीं नहीं नहीं, मुंह हिलाने से काम नहीं चलेगा
रविंदर जी इनसे क्यों तुलना करा रहे हैं?
ठीक है,
अरे कपिल श्रीवास्तव जी आपके बीच में नहीं बोला, आप चुपचाप सुनिए, आप चुपचाप सुनिए, आपका सुनने के लिए नहीं आया हूँ।
रविंदर जी, मुंह हिलाने से काम नहीं करेगा। इनसे पूछिए कि अगर हमारे समय में भ्रष्टाचार था, कितने नेताओं के हमने ऊपर जो है इन्होंने एफ I R दर्ज
रविंदर जी इनको चुप कराइए, मैं ईश्वर से डिबेट नहीं करता हूँ,
एक मिनट कपिल जी, समय
किए हैं, कितने को इन्होंने
मैं ईश्वर से डिबेट नहीं करता हूँ।
समय सीमा समय
जेल भेजने का काम
आप
सीमा खत्म हो रही है।
किया,
कपिल जी बहुत
आरोप लगाए तो आप चुपचाप
कितने को माननीय
कम समय हमारे पास,
सुनिए, आप
न्यायालय जो है विचार विचारण
तीस सेकंड का समय, इससे
चुपचाप सुनिए।
कर रही है, ये इनको बताना
ज्यादा नहीं है।
गायत्री
कपिल जी
पड़ेगा।
प्रजापति
कपिल जी आ रहे हैं,
मुंह
तीन सौ रुपए से दो
कपिल जी
हिलाने से आप आरोप नहीं
हजार करोड़ के हो
कपिल जी
लगा सकते, आप सत्ता के अंदर
जाते हैं,
चलिए,
कंटिन्यू हो रहे हैं, आप
दुष्कर्म में आरोपी सिद्ध हो
ये आरोप
सरकार के अंदर बैठे
जाते हैं। चुप
प्रत्यारोप का
हैं, आपको
कराइए पहले,
दौर चलता रहेगा,
डिसिप्लिन से बात करनी पड़ेगी।
आप इनको चुप कराइए।
ये आरोप प्रत्यारोप का दौर चलता रहेगा, तू डाल डाल मैं पात पात, ये कहा जाता रहेगा जब भी
कपिल श्रीवास्तव जी, गायत्री प्रजापति का समर्थन मत करिए, कोर्ट ने उस उनको
और सबसे पहली बात तो मैं ये
कानून व्यवस्था को
दुष्कर्म के मामले में
कह रहा हूं कि
लेकर सवाल उठेंगे।
दोषी
बहुत
निरंजन स्वामी को बाहर
ठहरा है।
बहुत शुक्रिया आप दोनों खास मेहमानों का हमारे साथ चर्चा में शामिल होने के लिए।
कौन
लेकिन ये जो तूतू मैमे की प्रक्रिया शुरू होती है उससे जो आम मुद्दा है उससे हम हट जाते हैं, और शायद इस मामले में खेलने में दोनों ही पक्ष अपने आप में महारत हासिल किए हुए हैं। लेकिन कानून व्यवस्था पहले से बेहतर हुई है, कुछ मामलों पे जो पुलिस की कार्यप्रणाली है उस पर ज़रूर ध्यान देना होगा। इस तरह की चीज़ों से कैसे निपटा जाएगा यह भी तय करना होगा। हालांकि बहुत सारे ऐसे मामले हैं जिनको लेकर सरकार अपनी पीठ थपथपा सकती है, लेकिन पूरी तरह से सरकार पीठ नहीं थपथपा सकती कि कानून व्यवस्था पूरी तरह से ठीक हो गई है, इस पर भी विचार करना होगा। फिलहाल पक्ष विपक्ष में इतना ही, जुड़े रहिए हमारे साथ।